एस्ट्रो लवर्स जोतिश सूत्र को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकॉन दबाईए हमारे लेटिस्ट वीडियो के अपडेट्स पाने के लिए मैं आपको बताना चाहूंगी कि सेवन मेजर चक्रास क्या है अगर इंसान जैसे खड़ा है बुनियार नीचे से होती है रूट चक्रा से बड़ जैसे हम स्टैंडिंग पोजीशन में हैं हम चलते हैं तो हम जो भी देखते हैं, सुनते हैं, बात करते हैं, वो टॉप से करते हैं, तो मैं आपको टॉप से बताऊंगी कि फर्स चक्रा कौन सा है, फर्स चक्रा है, क्राउन चक्रा, जिनको हिंदी में कहते हैं सहसरारा, जी हाँ, ये एकदम सेंटर में यहाँ पर होता है, टॉप प करता है cosmic energy के साथ, yes spiritual connection रहता है इसका, ये ब्लॉक भी हो जाता है, yes किसे ego से, कभी कभी देखिए कुछ लोग छोड़ी बातों को ले लेते हैं, या ego का सवाल होता है, जैसे ego आता है ये आपका चक्रा ब्लॉक होना शुरू हो जाता है, जो effective body parts होते हैं, वो है glands, nervous system, mind, intuition power, ये सारे connected होते हैं, crown chakra से, तो अब इसके बाद जो next chakra है, वो है third eye chakra, जिसे हम कहते हैं, bro chakra, क्योंकि ये दो bro के बीच में, इदम center में situated है, जी हा, इसको हिंदी में कहते है, ajna या agya, और इसका, जो color है, वो होता है indigo, rainbow में आपने indigo color को पाया होगा, तो इसका color indigo होता है, और य यानि psychic power, अब ये blocked होता है illusion से, illusions, fantasies, imaginations, और affected जो areas है इसकी, वो होता है hypothalamus, brain and intuitive powers, ये सब affected होते हैं इसे, इसके बाद, जो next chakra है, वो है throat chakra, जी हा, जी हा, जिसे हम कहते हैं, विशुदा, और इसका color होता है blue, यानि नीला, और इसकी जो areas affected होती है, वो होती है thyroid, thymus, metabolism, ये सब connected होते हैं, और ये deal करते हैं truth, यानि के communication, speech, the way you talk, the way you present, इससे dealing होती है, और it gets blocked by lice, जूट, जब आप जूट बोलते हैं, या कभी आप न चाहते होई भी आपको कहना पड़ता है, तो जो feelings, वो जो सब चीज़े आती हैं, तो आपकी इस chakra को block कर देती हैं, और next chakra है, वो है heart chakra, अगेन ये सारी chakra center में है, हम कहते हैं के heart left में होता है, बट ये chakra center में होता है, और इस chakra को कहते हैं, अनाता chakra, और इसका color होता है green, यानि हरा, and this deals with love, क्योंकि ये heart से connected है, love, feelings, emotions, affected areas again connected with heart, respiration, circulation, ये सब चीज़े इन से connected रहती हैं, affected रहती हैं, body parts, उसके बाद, next chakra है, वो है solar plexus, एकदम center में आ रहा है, जैसे crown आया है, third eye, throat, heart, solar plexus, almost nevel के यहां होता है, and इसे कहते है, manipura chakra, this is yellow in color, पीले रंका होता है ये, and this deals with willpower, willpower, ये कह सकते हैं कि, जब आप कभी willpower से weak पर जाता है, आपका willpower, मतलब strong नहीं होता है, बहुत कुछ ठान लेते करने की पर कर नहीं पाते हैं, तो it gets blocked by shame, मतलब आपको शरम आती है, या आप, you're ashamed of something, मतलब जो चीज आप नहीं कर पाए, maybe आपका willpower डगमगा गया, इसके वज़े से ये issue आए, so ये जो areas affected होती है, solar plexus से, वो होती है, liver, pancreas, जो भी connected होते है solar plexus के साथ, इसके बाद, जो next chakra है, वो है sakral, like nevel से दो उंगली नीचे, नाभी के दो उंगली के नीचे होता है sakral, sakral chakra को कहा जाता है swadishtha chakra, now, this deals with, you know, pleasure, pleasure and, ये blocked हो जाता है guilt से, कभी-कभी आप ऐसे चीज़े लाइफ में हो जाती है, जिसके वज़े से आप अपने अपको guilty मैसूस करते है, इसकी areas चो affected रहती है, वो होती है, urinary areas like ovaries, testis, sex glands, ये सब connected होती है और effective होती है इस chakra से, उसके बाद, last but not the least, root chakra, ये base of the spine में रहता है, जैसे हम यह कहते हैं कि root, ये connected होता है पूरी area, लोर बोड़ी की, root chakra, जिसे कहते है, मुलादार chakra, ये होता है red color का, यानि लाल रंग का, and now this deals with survival, survival कहेंगे तो, यानि earth, base, क्योंकि ये base में है, and again, इसकी connectivity हम कहेंगे जो affected areas है, वो है again, sexual grounding, जहां पर ये base है, जहां पर हम खड़े होते हैं, तो ये lower body का जो पूरा पार्ट है, affected हो जाएंगे thighs, knees, ankle, toes, ये सब चीज़े connected रहती हैं इसके साथ. ये पार्ट है, जहां जहां अज़े रहती हैं, तो ये जब रहती हैं, वो leान रहती हैं, क्योंकि झालना पर बाला पर्ट हैं, वो उने खरेघती हैं, ये ये रहती हैं,